तो फाइनली ओबी फोर्टी फाइव का अपडेट आ चुका है और FREE FIRE मैक्स वाले तो बहुत खुश होंगे, अपडेट मान लिया होगा अब तक, बट नॉर्मल FREE FIRE वालों का क्या, वो लोग नॉर्मल FREE FIRE को अपडेट कैसे करेंगे?
अरे पूछ रहा है कि बता रहा है बे?
नहीं, वो बता रहा हूँ, मतलब अभी बताऊंगा और मैं ज्यादा बकवास नहीं करूंगा, बस काम की बात बताऊंगा कैसे तुम नॉर्मल FREE FIRE को अपडेट कर सकते हो, बस यही बताऊंगा। इसलिए ये वीडियो बहुत छोटा है लेकिन काम का है, ठीक है, फालतू नहीं है। इस वीडियो को देखने के बाद हंड्रेड परसेंट तुम्हारा नॉर्मल FREE FIRE update हो जाएगा। तो क्या करना है चलो बताता हूँ। और बताने से पहले देखो, बहुत ही जरूरी, बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है जिसे तुम कर लो अभी से, नहीं तो हो सकता है अपडेट करने के बाद तुम्हारा जो सेटिंग है, जो कस्टम एचयूडी है वो हो सकता है चेंज हो जाए। तो इसलिए तुम पहले एक काम करो, जाओ गेम के अंदर सेटिंग पे क्लिक करो और यहाँ पे जो कस्टम एचयूडी को अपलोड करने का बटन है बस इस पे क्लिक कर दो। इससे क्या होगा, जो तुम्हारा कस्टम एचयूडी है वो सेव हो जाएगा और अपडेट मारती ही तुम अपना कस्टम एचयूडी को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। बस इतना सा काम कर लो, बहुत जरूरी काम है, इसको कर लो। उसके बाद चलो बताता हूँ नॉर्मल FREE FIRE को अपडेट कैसे करना है। और हाँ एक और बात, मैं जो अभी बताऊंगा वो करने से पहले नॉर्मल FREE FIRE को तुम डिलीट कर देना, ठीक है। डिलीट करने के बाद में ये करना। तो ये देखो पूरा लाइव दिखा रहा हूं मैं तुम्हें। क्या करना है, तुम्हें पहले जाना है क्रोम ब्राउजर के अंदर, क्रोम ब्राउजर के अंदर जाना है और एपीके प्योर लिखना है, यहाँ पे सर्च करना है एपीके प्योर लिख के, और उसके बाद में जो वेबसाइट आएगा इसके ऊपर क्लिक कर देना और इसको डाउनलोड कर लेना है। बिना डाउनलोड किए नहीं होगा, तो डाउनलोड करना पड़ेगा तुम्हें। तो डाउनलोड करके ओपन करना है एपीके प्योर ऐप को। और उसके बाद में यहाँ पे ऊपर सर्च पे जाना है, सर्च करना है FREE FIRE. सर्च करते ही आ जाएगा, देखो FREE FIRE आ चुका है। तो इस पे क्लिक करना है, ये पुराना वर्जन दिख रहा है बट है नहीं, न्यू वर्जन है, बस इसका लोगो चेंज नहीं हुआ है। ये नीचे FREE FIRE मैक्स है, ऊपर FREE FIRE है। तो तुम्हें नॉर्मल FREE FIRE पे क्लिक करके यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो बस इस पे इंस्टॉल पे क्लिक करना और थोड़ी देर बाद लो हो गया डाउनलोड FREE FIRE. देख रहे हो ये लेटेस्ट वर्जन है FREE FIRE का, सेवेंथ एनिवर्सरी वाला। तो बस हो गया डाउनलोड। उसके बाद ओपन करना, ये देखो लोडिंग स्क्रीन वगैरह सब कुछ न्यू न्यू आ रहा है। और यहाँ पर ये देखो पूरा गेम ओपन करके दिखा रहा हूँ। ये हो गया FREE FIRE, normal FREE FIRE हमारा ओपन। और उसके बाद यहाँ पे सेटिंग पे चले जाना और अपना जो कस्टम एचयूडी है जो तुमने अपलोड किया था उसको डाउनलोड कर लेना। बस हो गया खत्म। बस इतना सा काम करना है और तुम्हारा नॉर्मल FREE FIRE update हो जाएगा, ठीक है। तो चलो बस यही था आज की वीडियो में, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।